हाई फ्रेंड्स वेलकम करती हूँ मैं आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल पर तो फ्रेंड्स आप सब के लिए मैं गूड न्यूस रेकर आई हूँ सबसे ची बात है औल इंडिया में आप कहीं से भी है आप इसमें इलीजिबल हो अप्लाई कर सकते हो कैसे कौन कोन अप्लाई कर पाएगा सारा प्रोसीजर में आपको इसी वीडियो में क्लियर करूंगी और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सबस्क्राइब करना चैनल को बेल बटन को साथ में जरूर प्रेस करना इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नहीं जान करी डालूगी चली फ्रेंट्स अब डिरेक्ट ओफिशन नोटिफिकेशन पर चलते हैं देख लेते हैं क्या क्या इलिजिबल्टी यहाँ पे मागीगी हैं कौन कौन किस तरह से यहाँ पे अपलाई कर पाएगा और अगर आप किसी भी गवर्मेंट जॉब की तयारी करे हैं बेस्ट स्टेडी मेटील ढूंड रहे हैं पीडिएफ फॉर्मेट में आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप उन पीडिएफ को डाउंड कर सकते हैं बहुत ही ज़्यादा वैलियोबल बुक्स है आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वारी है अभी FCA के एक्जाम हुआ है Food Corporation of India का काफी कोशन उसी में आए हुए है उस पीडिएफ में से अगर आपको पीडिएफ के ज़रूरत है बुक्स के ज़रूरत है तो उन पीडिएफ को डाउंड करना बिलकुल भी मत बूलेगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चलिए ओफिशन नोटिफकेशन पे चलते हैं बात कर लेते हैं इलीजी विल्टे की सबसे पहले बात करेंगे इंपॉर्टेंट गेट्स की 24 जून 2019 से आप अपलाई कर सकते हैं क्लोजिं गेट जो लाइए यानि की लास डेट जो है वो है आठ जुलाई 2019 तक आप अपलाई कर पाऊगे और एप्लिकेशन फीज के लिए लास डेट रखे गी है 11 जुलाई 2019 सो आपके पास टाइम है अराम से आपने 8 जुलाई 2019 तक अपलाई कर लेना है और फीज आप 11 जुलाई 2019 तक इजिली पेक कर सकते हो और सबसे इंपोर्टेंट बात यहां पे यहां पे आईडी प्रूफ में यानि कि अपनी फोटोग्रेफ के साथ आपको सेल्फ अटेसे जो डॉकॉमेंट है चाहे आपके पास आई कार्ड हो अडेंटिटी कार्ड हो यानि कि आपका अधार कार्ड हो गया वोटर कार्ड उन में से कुछ हो ठीक है ड्राइविंग लाइसेंस हो अगर आप 12500 खास तोर पे तब टोटल जो वेकैंसी है वो है 4858 वेकैंसी है यानि कि 4858 यहां पे वेकैंसी आउट हुई है और जिसमें यहां पे रिजर्व रखी गिया है कैटेगरी वाइसे इसको आप ऐसे रीड कर सकते हो मैं फॉर एक्जम्पल के लिए आपको बदा दे जनरल में देखें 2354 वेकैंसी है जिसमें यहां पे रिजर्व रखी गिये इसमें भी अलग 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 कैटेगरी वाइसे रिजर्व रखी गिये इसको आप अच्छे से रीड कर सकते हो सिंपल सी बात है हम इलीजिबल्टी की बात करेंगे एस रिमिड यहां पे देखें minimum 17, maximum अगर आपकी एस 42 है आप अपलाई कर सकते हो इसके इलावावे यहां पे एस रिलेक्सेशन आपको दिया जाएगा qualification की बात कर लेते हैं qualification देखें यहाँ पर 12th pass eligible है जैसे कि मैंने आपको बताया 12th pass के साथ साथ अगर आपने 10th जो है Hindi या Sanskrit दोनों में किसी भी एक subject के साथ pass out की है 10th या 12th यहाँ पर देखें बताया हूँ है चाहे 10th में Hindi या Sanskrit किसी भी एक subject के साथ pass out की हो चाहे 12th में Hindi या Sanskrit में किसी भी एक subject आपके एक pass था तो आप यहाँ पर eligible हो उसी के साथ यहाँ पर 12th अगर आपने 1st division के साथ pass out की है यानि कि 60% से ज्यादा अगर आपके marks है आप apply कर सकते हो या अगर आपके graduation में 60% से अवर्व है marks आप eligible हो apply कर सकते हो उसके बाद देखे application की fees की बात करेंगे journal male and female के लिए 100 रुपीज application की fees रखी गी है मतलब male and female all India में कहीं से भी belong करते हैं आपके लिए application की fees 100 यहाँ पर रखी गी है जर्यानल से मतलब अगर आप हर्याना के इलावा किसी भी और state से बिलॉंग करते हैं तो आप यहाँ पर जर्यानल में ही include किये जाएंगे अगर आप SC से है तो आपको यहाँ पर जर्यानल में ही मानना जाएगा तो आपके लिए 100 रुपीज application की fees रहेगी और जो female हर्याना रेजिडेंट की है जर्यानल केटेगरी से उनके लिए 50 रुपीज application की fees रहेगी PWDA और ex-service man जो हर्याना स्रेट की है उनके लिए कोई application की fees नहीं है उसके बाद देखे SC, BC, EWS जो हर्याना स्रेट की है उनमें male के लिए 25 रुपीज application की fees रहेगी and female के लिए 13 रुपीज रहेगी उसके बाद देखे selection procedure में आपका यहाँ पर written exam होगा 90 marks का उसके बाद criteria और experience के according की 10 में से आपको marks यहाँ पर मिलेगे ऐसा नहीं है कि experience मांगा ही गिया है बट जिनके पास है उनको यहाँ पर अलग marks मिल सकते हैं official website है देखे hssc.gov.ni यानि हर्याना स्राफ सेलेक्शन कमिशन की official website पे जाके आपने इसको apply कर लेना है वीडियो को like कीजिए का share कीजिए का thanks for watching